फ्लाइंग बीस्ट की जिंदगी में बड़ी हल चल सुर्खियों में गौरफ तनीजा और रितूराठी की तलाक की खबरें नमस्कार, मेरा नाम है सचिन अठोर और आप देख रहे हैं न्यूजवाल इंडिया पर हमारा खास शो जो अपकों इंटरडेन्मेंट की खबरों सकत गजाने के लिए हमेशे दयार रहता है आज हम बात करेंगे यूट्यूब पर फ्लाइंग बीस्ट के नाम से मशूर गौरफ तनीजा की जिनके लागों फॉल्लोर्स है हाली में अपने परसनल जीवन को लेकर सुर्खियों में है गौरफ और उनकी पतनी रितू राठी के वीच तलाग की कबरें सोशल मीडिया पर थेजी से फैल रही है जिसने उनके फैंस को हैरान कर दिया गौरफ तनीजा जो अपनी व्लॉक्स के जरीए परिवार के साथ अपनी जिन्दगी के मज़िदार पलों को दिखाते हैं तो वहीं अपनी फैमिली लाइफ को खुल कर दिखते हैं उनके यूट्यूब चानल पर उनके फैंस को रितू के साथ उनकी कुशहाल जिन्दगी के कई पल देखने को मिले इस तरह से खबरें ने उनके फैंस को हैरान कर दिया जो उनके रिष्टे की मजबूती को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश थे हलाकि गौरव और रितू की ओर से इस मामले पर भी तक कोई टिपपड़ी सामने नहीं आई लेकिन सोशल मीडिया पर उनके फैंस ने इस विशे पे चर्चा करना शुरू कर दिया कई लोग इस बात को लेकर परिशान है कि क्या ये खबर सच है और फिर क्या सिर्फ अव्वा कुछ फैंस ने अपने ट्वीट्स पर पोस्ट के जरिये सिसी पर अपने विचार भी चताए जबकि अन्य ने अपने प्रती यूट्यूब के साथ खड़े होने का फैसलाज जदाया कुछ यूजर्स ने ये भी खां कि आशकल सेलिब्रिटीज की परसनल जिंदगी में इतनी दखल अंदाजी हो गई है कि कई बार सचाई को भी नजर अंदाज कर दिया जाता है गौरव तनेजा ने अपने यूट्यूब सफर की शुरुवाद 2019 में की थी जब उन्होंने अपने और रितू की जिंदगी में कई भलू को साजा किया उन्होंने सक्सेस, यात्रा व्लॉक्स और परिवार के साथ बिदाए गए समन बल को भी उन्होंने रितू को न केवल एक यूट्यूब चैनल बलकी परिवार के रूप में भी लाखों के दिलों में जगे बना ली अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि गौरव और रितू इस मामले का कैसे सामना करेंगे और क्या वो अपने फैंस को इस बारे में और जानकारी देंगे ये स्व्यक्तिकत मुद्दा मानने के वाला एक परसनल रुकेंगे और क्या लोग इसे परसनल ही मान कर छोड़तेंगे इस बीच फैंस आशा करते हैं कि केवले कवा हो और उनके पसंदीता यूट्यूबर और उनकी पतनी के बीच सब कुछ ठीक हो जब तक इस मामले में कोई बयान नहीं आता तब तके मामला ऐसे ही बना रहेगा गौरवर रितू के चाने वाले उनके अच्छे स्वास और खुशाल जीवन की काम ना कर रहे हैं चाए जो भी हो उनकी यूट्यूब यात्रा और फैमिली व्लॉगिंग में जो खुशी उन्होंने अपने फैंस के साथ साजा की वो हमेशा याद रहेगी इस तरह का मुद्धा समाज पर प्रभाब डालने वाला है और यह हमें सोचने पर मजबूर करता है कि हमें दूसरों के निजी जिन्दगी का सम्मान करना चाहिए ऐसे अप्डेट्स के लिए देखते रहेए न्यूस वाल इंडिया